मैं शूट करूंगा, साथ में एक्टिंग भी करूंगा, तो दोनों मिलके कुछ ना कुछ तो कर ही लेंगे। मम्मी ने तो मेरे को गालियां बकी बहुत कि तू ये करेगा वो करेगा, ये सब तू शादियों में फ़ोटो खींचेगा, एम बी हमने तेरे को ऐसी कराई है। मैंने फिर भी करना ही है, सोच लिया कि भाई कुछ भी हो जाए मुझे अब ये करना ही है। व्यूज़ कितने आ रहे थे, दस बीस व्यूज़ आ रहे थे। दोस्त ने मेरे को बोल दिया भाई देख चैनल चल नहीं रहा, तेरे बस की एक्टिंग है, तेरी एक्टिंग बेकार है, इसलिए चैनल नहीं चल रहा। इसने इंसल्ट कर दिया बहुत बुरी वाली, तो इसको करके दिखाना है कुछ भी हो जाए। जो भी लोग आपको क्रिटिसाइज करते हैं उनको, दोस्तों एक बहुत महान इंसान ने एक बात कही है कि ज़िंदगी में आपको अमीर बनाने वाला और गरीब बनाने वाला कोई और नहीं बल्कि आप खुद होते हो। तो अगर आप भी पच्चीस हज़ार रुपये की नौकरी कर रहे हो और उस नौकरी से बहुत ही खुश हो, तो यहाँ जोश टॉक के मंच पे मैं आप लोगों के लिए तो बिल्कुल भी नहीं आया हूँ। मैं आया हूँ उन लोगों के लिए जो आज भी अपनी सैलरी लेते वक्त सोचते हैं कि यार इस पच्चीस हज़ार से मेरा क्या होगा, कैसे मैं महंगे कपड़े खरीदूंगा, महंगी गाड़ी खरीदूंगा, अच्छे घर में रहूंगा, ये सारे सपने पूरे कैसे करूंगा, और उसके साथ ही कब मैं टाइम निकालूंगा उस चीज़ के लिए जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, यानी ज़िंदगी जो सिर्फ एक ही बार मिलती है। तो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है पंकज और मैं दिल्ली में ही पला बढ़ा हूँ और आज मैं यहाँ आया हूँ जोश टॉक पे आपको अपनी जर्नी के बारे में बताने के लिए। तो मेरे घर में मम्मी पापा हैं, मेरी दो बहनें हैं जिनकी शादी हो चुकी है। तो अगर बात करूं अपनी फैमिली के बारे में, अपने पापा के बारे में कि वो क्या करते हैं, तो मम्मी जो है मेरी हाउसवाइफ है और मेरे पापा जो है वो जो कैप्स वगैरह होती हैं मेडिसिन की बॉटल्स की, उसकी मशीनरी के डाई मेकर है, उनकी मशीनरी वगैरह बनाते हैं वो खुद से। तो फैमिली इनकम की बात करें तो वो बहुत एक नॉर्मल ही इनकम थी जिसमें हमारा सिर्फ घर चलता था और उससे ज़्यादा कुछ नहीं हो पाता था। कोई ड्रीम वगैरह ऐसे नहीं थे कि हम बहुत बड़े ड्रीम एक पापा की इनकम पे देख पाए कि भाई हम महंगी गाड़ी ले सकते हैं या एक बहुत बड़ा घर ले सकते हैं। तो मेरे जो दिमाग में चीज़ें चलती थी कि यार मेरे को ये लेना है, मेरे को वो लेना है, मेरे इतने बड़े ड्रीम है, कैसे पूरे होंगे, क्या होगा। तो मैंने एम बी ए भी करा, बट उसके बाद भी कोई जॉब नहीं मिली। तो जब एम बी ए मैं कर रहा था, मेरे फाइनल एग्ज़ाम चल रहे थे, तो उस टाइम पे मुझे लगा यार सपने भी बड़े हैं, कुछ करना भी है। और उस टाइम पे इंटरनेट का बहुत ज़्यादा ट्रेंड चल गया था कि हर किसी के हाथ में एक इंटरनेट वाला फ़ोन है, हर कोई इंटरनेट चला रहा है। तो मैं ऐसे फेसबुक चला रहा था, तो मेरे एक स्कूल का दोस्त था जो एकदम बैचमेट होता है ना, बिल्कुल बेंचमेट होता है, साथ में बैठता है। तो वो वाला दोस्त मुझे फेसबुक पे मिल गया। सेवन्थ क्लास में वो बिछड़ा था और अब एमबीए के बाद, मतलब बहुत सालों बाद वो मुझे मिल गया। मेरी उससे बात हुई, मैंने बोला यार तू क्या कर रहा है? तो उसने बोला मैं तो कैमरा फोटोग्राफी इस सब लाइन में हूँ। तो ये जो कहानी अब मैं आपको बता रहा हूँ, ये सारी कहानी वो है कि मैं यूट्यूब में कैसे आया। तो उसके बाद मैंने बोला यार साथ में मिलके कुछ करते हैं। उसने बोला ठीक है। मैंने बोला मेरे को एक्टिंग का बड़ा शौक है, उसने बोला मुझे कैमरे का बड़ा शौक है, मैं शूट करूँगा साथ में एक्टिंग भी करूँगा, तो दोनों मिलके कुछ ना कुछ तो कर ही लेंगे। मैंने बोला ठीक है भाई। तो अब हमने शूट्स स्टार्ट कर दिए। हमने डिसाइड करा कि भाई सुबह पार्क में मिलते हैं। वो पार्क में आया, उसके बाद हमने आ, कुछ कॉन्सेप्ट निकाला। उस टाइम पे बहुत छोटी छोटी वीडियोस चलती थी और वो वीडियोस भी सिर्फ फेसबुक के लिए ही बना करती थी। यूट्यूब उस टाइम पे मतलब अभी भी नहीं आया था। तो अब हम मिले सुबह पार्क में। अब पार्क में जब मैं जाता था तो मेरी मम्मी भी मेरे साथ जाती थी।
वॉक के लिए और योगा वगैरह करने के लिए। तो मैंने मम्मी को बोला, मम्मी आप जाओ योगा करो, मैं अभी आ रहा हूँ, मेरा एक दोस्त है स्कूल का, वो मेरे से मिलने आया है। तो मैंने बोला ठीक है भाई चला जा। अब हमने एक वीडियो शूट करी, तो अब मेरी मम्मी को पता चल गया कि भाई इसने ना कुछ ना कुछ वीडियो शूट करी है। अब जब मम्मी को पता चल गया उसके बाद तो भाई खाट खड़ी हो गई। मम्मी ने तो मेरे को गालियाँ बकी बहुत कि तू ये करेगा वो करेगा, ये सब तू शादियों में फ़ोटो खींचेगा, एम बी हमने तेरे को ऐसी कराई है, जैसे तैसे हमने तेरी फीस भरी है इधर उधर से उधार लेके। तो बहुत गालियाँ पड़ी मुझे, बहुत ज़्यादा गालियाँ पड़ी। अब मुझे लगा यार मैं एम बी ए भी कर रहा हूँ, जॉब भी कर लूँगा, और ये तो यार साइड बाय साइड कर रहा हूँ, ये तो घर वालों को समझना चाहिए, बट उन्होंने नहीं समझा। मैंने फिर भी करना ही है, सोच लिया कि भाई कुछ भी हो जाए मुझे अब ये करना ही है। करना कैसे है, घर वाले गाली बक रहे हैं, मैं घर वालों को बताऊंगा ही नहीं, और मेरी वीडियो पे तो कौन सा व्यूज़ आ रहे थे उनको पता लगने वाला है। व्यूज़ कितने आ रहे थे, दस बीस व्यूज़ आ रहे थे, वो भी घर वालों के तो थे ही नहीं, वो भी मेरे खुद के ही मान लो कि मैं ही दस बीस बार अपनी वीडियो देख के खुश हो रहा हूँ कि भाई अच्छी बनी है बेकार बनी है। तो अब मैंने घर पे बताना बिल्कुल बंद कर दिया। और एम बी ए के चल रहे थे एग्जाम लास्ट सेमेस्टर के, तो अब उस एग्जाम में क्या होता है, पाँच पाँच दिन की छुट्टियाँ होती है, तो बीस पच्चीस दिन महीने भर एग्जाम चलते हैं। तो मैंने कहा भाई एग्जाम के बीच में जो छुट्टियाँ हैं घर पे झूठ बोल देना है कि भाई एग्जाम है आज भी, और जाके दोस्त के साथ शूट करना है। तो अब मैंने दोस्त को फ़ोन करा भाई आजा शूट करते, तो हमने जैसे तैसे लोकेशन अरेंज करके शूट वूट कर लिया। और अगर मैं बात करूँ, मेरे पास इतने कोई पैसे नहीं होते थे, हम मोबाइल से ही शूट करते थे, और एडिट वगैरह मेरे को कुछ नहीं आता था, वो सब मेरे उस दोस्त को आता था, तो वो शूट करके ले जाता था, एडिट करके वीडियो डाल देता था। तो व्यूज़ तो आ ही नहीं रहे थे। अब व्यूज़ नहीं आ रहे थे, एग्जाम भी खत्म हो गए, घर वालों ने गालियाँ बकना शुरू कर दिया, भाई जॉब ढूंढ ले, जॉब ढूंढ ले, हमारे पास पैसे नहीं है, हम तेरे से उम्मीद लगा रहे हैं, तू इकलौता लड़का है, अब तू भी नौकरी नहीं ढूंढेगा नहीं करेगा तो कैसे आगे बात बनेगी। तो मैंने कहा ठीक है भाई जॉब ढूंढ लेते हैं। तो मैंने फिर एमबीए के बाद इंटरव्यू देना शुरू कर दिए। अब इंटरव्यू भी दे रहा हूँ, वीडियोज़ भी बना रहा हूँ, दोनों काम साइड बाय साइड चल रहा है। लेकिन एक टाइम क्या आया, दोस्त ने मेरे को बोल दिया भाई देख चैनल चल नहीं रहा, तेरे बस की एक्टिंग नहीं, तेरी एक्टिंग बेकार है, इसलिए चैनल नहीं चल रहा। अगर तेरी एक्टिंग सही होती तो भाई चैनल चल जाता, लोग देख ही नहीं रहे कि तू इतना खराब करता है। क्योंकि वो क्या होता, फ्रस्ट्रेशन हो गई थी दोनों के माइंड में कि नहीं चल रहा है। बट मेरे को तो था भाई करना ही है, उसको ये था कि इसके साथ नहीं करना। तो मैंने बोला ठीक है भाई मैं चला जाता हूँ। तो मैं वहाँ से उस टाइम पे आ गया अपने घर पे। बट मेरे दिमाग में ना उसकी बातें घूम रही थी जो उसने मेरे को बोली कि यार तेरे बस की नहीं है, तू कुछ नहीं कर सकता और तेरे को एक्टिंग वेक्टिंग कुछ नहीं आती, तू जा यहाँ से। अब मेरे दिमाग में आ गया भाई कुछ तो करना ही है। तो मैंने क्या करा, मैंने कहा मैं अपना पेज बनाऊंगा और खुद ग्रो करके इसको दिखाऊंगा। और मेरा टारगेट था, मतलब मेरा कोई ऐसा टारगेट बचपन से ही नहीं था कि मेरे को कुछ ऐसा यूट्यूब पे कुछ करना है। मेरे को एक्टिंग का शौक था, तो मेरे को ये भी नहीं था मेरे को अपना पेज बनाना है। अगर वो अपना पेज पे मेरे को एज एन एक्टर रखता तो मैं वहाँ पे भी करता ही रहता, मेरे को था ही नहीं कभी अपना बनाना है। अब बस ये था कि इसने इंसल्ट कर दिया बहुत बुरी वाली, तो इसको करके दिखाना है, कुछ भी हो जाए। पचास हज़ार जैसे ही मेरे फॉलोअर्स होंगे तो मैं इसको क्लोज कर दूंगा, बंद कर दूंगा। तो अब मैंने अपनी वीडियो खुद बनाना शुरू करा। अब जब खुद बनाया गली के दोस्तों को पकड़ा, भाई मोबाइल पकड़ ले, उसने मोबाइल पकड़ लिया, शूट कर लिया। अब शूट होने के बाद आई बात एडिट की। अब एडिट का कुछ नहीं पता, लैपटॉप था मेरे पास बट एडिट तो आती नहीं थी बिल्कुल भी। अब जैसे तैसे करना शुरू करा, दोपहर में बैठा दो बजे के आसपास एडिट करने के लिए, रात के दो बज गए और अभी तक कुछ भी नहीं हुआ था, टाइमलाइन पे सिर्फ क्लिप डले थे मेरे से, आता ही नहीं था। अब इतनी फ्रस्ट्रेशन हो गई, मैंने गुस्से में लैपटॉप ही फेंक दिया। मैंने कहा नहीं होगा मुझसे, रहने देता हूँ यार, जो भी कर लेता हूँ। फिर आधे घंटे बाद दिमाग वापस से शांत हुआ, नहीं यार उसने इंसल्ट करी है, करना है। फिर आधे घंटे बाद लैपटॉप ओपन करा, फिर स्टार्ट करा, उसके बाद फिर दोबारा आधे एक घंटे बाद फिर वही फ्रस्ट्रेशन हुई क्योंकि नहीं हो रहा था। चीज़ें भी सर्च करनी नहीं आ रही थी, क्योंकि सर्च करने के लिए भी पता होना चाहिए हमें क्या सर्च करना है, बट मुझे तो पता ही नहीं इसको बोलते क्या है। अगर मुझे ब्लैक कलर की कोई पट्टी लगानी है, पता ही नहीं है बोलते क्या है, बहुत मुश्किल हो गया था। फिर वापस लैपटॉप फेंका, उसके बाद फाइनली ये सब चलता रहा कि लैपटॉप फेंक रहा हूँ, एक घंटे बाद मन शांत हो रहा है, दिमाग ठंडा हो रहा है, फिर खोल लिया। फिर तीन दिन में वो फाइनल वीडियो एडिट होके आई, जो सिर्फ पचास सेकंड की वीडियो थी, और आज वो वीडियो अगर मैं चाहूँ तो तीन से चार मिनट में एडिट कर सकता हूँ। तो उस वीडियो को मेरे को तीन चार दिन उस टाइम पे लग गए एडिट करने में। फाइनली वो वीडियो मैंने डाल दी। अब व्यूज़ तो आने नहीं थे क्योंकि फॉलोअर्स ही नहीं थे, बट मैं लगा रहा, करता रहा, करता रहा, करता रहा। और घर वालों को जब पता चलता था, देख लेते थे कभी भी के फ़ोन लेके कुछ शूट कर रहा, तो फिर वही गालियाँ पड़ती थी। तो अब वीडियोस तो डली रही थी रेगुलर, बिल्कुल आ, डाल रहा हूँ शूट करके, बट घर वाले भी बोल रहे थे भाई एग्ज़ाम ख़त्म हो गए हैं, जॉब ढूंढ, जॉब ढूंढ। तो मेरे इंटरव्यू भी चल रहे थे। एक दिन में मैंने पाँच पाँच छः छः इंटरव्यू भी दिए हैं, सुबह से लेके शाम तक कंपनीज में भूखा बैठा हूँ कि इंटरव्यू होगा। कई बार ऐसा होता था कि भाई कैंडिडेट सेलेक्ट हो गए, तुम घर चले जाओ, तो शाम को घर आ जाता था। अब घर वालों को भी ऐसा लगता था कि पागल बना रहा है ये, जॉब वॉब नहीं ढूंढ रहा, बट एक्चुअल में मैं जॉब ढूंढ रहा था कि मिल जाए, क्योंकि मेरे को ये पता ही नहीं था कि यहाँ से मैं कभी ज़िंदगी में पैसे कमा पाऊंगा। ये सिर्फ शौक पे मैं वीडियोज़ वगैरह बना रहा था और अपलोड कर रहा था। अब एक टाइम आया, पाँच छः महीने ढूंढने के बाद जॉब भी मिल गई, और अभी तक भी यूट्यूब फेसबुक कुछ मेरा नहीं चल रहा था, सिर्फ वीडियोस में डाल रहा था। जॉब कितने की थी? चौदह हज़ार आठ सौ रुपये एग्जैक्ट मुझे याद है, क्योंकि यही जॉब थी जो मैंने पाँच छः महीने आ, नहीं सात महीने, एग्जैक्ट सात महीने मैंने जॉब करी थी। अब जब जॉब करता था तो दिमाग में ये आता था कि यार अगर मुझे गाड़ी लेनी है, गाड़ी पाँच लाख रुपए की है, सैलरी चौदह हज़ार आठ सौ रुपये है, यानी मुझे तो कई सालों जॉब करनी पड़ेगी और मैं एक रुपये भी नहीं खर्च करूंगा तब जाके मैं गाड़ी खरीद पाऊंगा। फिर मुझे लगा कि कोई नहीं, मैं एक दिन मैनेजर बनूंगा, क्योंकि जो मेरे मैनेजर थे वहाँ पे कंपनी में, उनकी सैलरी थी सत्तर हज़ार रुपये महीना। तो सत्तर हज़ार तो मतलब ऐसा था भाई साहब इनकी सत्तर हज़ार है। बट मैं उनसे पूछता था सर आपको कितना टाइम हो गया जॉब करते हो? वो बोलते पंद्रह साल। मैंने कहा पंद्रह साल में सत्तर हज़ार रुपये मिलेंगे, तब तक तो ये जो चौदह हज़ार आठ सौ मिल रहे हैं यही सत्तर हज़ार के इक्वल पहुंच जाएंगे, मतलब वो चीज़ें महंगी हो जाएंगी पंद्रह साल में, तो ये तो सपने पूरे कभी होने ही नहीं है। फिर दिमाग में अगर सपोज मैं आज ही सत्तर हज़ार रुपये महीना कमा लूँ और मुझे एक करोड़ का घर खरीदना है, क्योंकि मेरा घर भी छोटा था, अब सपने तो घर भी खरीदने के थे। मैंने कहा ये भी कई सालों, मतलब पूरा मेरा तो जन्म चार पांच जन्म लूंगा तब जाके मैं एक घर खरीद पाऊंगा एक करोड़ का। तो सपने इतने बड़े थे, पूरे भी करने थे, बट वो पूरे कैसे होंगे ये नहीं पता था, अभी भी नहीं पता था, रास्ता क्लियर नहीं था, बट करना था।
कैसे भी करके रास्ता ढूंढना था। तो वीडियोस डाल रहा था, डाल रहा था, डाल रहा था, नहीं चल रही थी। ऑफिस में मैंने शूट कर लिया एक दिन, और उस दिन मेरे को ऑफिस में बहुत डांट पड़ी कि तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई, तुमने कंपनी में शूट कर लिया, किसकी परमिशन से करा ये वो। तब मेरी आंखों में सिर्फ आंसू आए, क्योंकि मैं कुछ बोल ही नहीं सकता था यार, मैं उनको क्या बोल सकता था। चौदह हज़ार आठ सौ सैलरी थी, वो भी जाती रहती, घर वाले अलग सुनाते। तो मैं चुप रहा, मैंने कहा नहीं करूँगा भाई आगे से शूट। तो मैंने दोबारा ऑफिस में नहीं शूट किया। फिर एक टाइम आया, मुझे छः तीन महीने हुए पहले कंप्लीट, उन्होंने अगेन मेरा कॉन्ट्रैक्ट रिन्यू करा अगले तीन महीने के लिए। अब अगले तीन महीने बाद छः महीने हो गए थे, अब उन्होंने बोला कि हम आपको परमानेंट कर रहे हैं। तो मुझे अब उम्मीदें जग गई कि सैलरी अच्छी हो जाएगी, घर वाले भी बोले कि अब सैलरी सही हो जाएगी। तो चौदह हज़ार आठ सौ से उन्होंने कर दिया अट्ठारह हज़ार रुपये। तो इंक्रीमेंट हो गया, बट ये इंक्रीमेंट मेरी समझ के बाहर था कि भाई अट्ठारह हज़ार भी वही अगेन कैलकुलेशन दिमाग में आती थी। फिर मैंने बोला कि नहीं यार बाईस हज़ार कर दो। अब चार हज़ार में भी होना तो कुछ नहीं था, बट एक आर्ग्यूमेंट वाली बात थी कि नहीं मुझे थोड़ा तो ऊपर मिले, कम से कम चार हज़ार तो बढ़े। उन्होंने बोला नहीं कर सकते, मैंने बोला मैं जॉब नहीं कर सकता। अब मैं वहाँ पे इतनी मेहनत कर रहा था क्योंकि मेरे को परमानेंट होना था, हर काम करता था ऑफिस में, नौ घंटे की जॉब सोलह घंटे करता था। तो फिर उन्होंने मेरे को टाटा बाय बाय कर दिया और मैं भी घर आ गया। अब फिर उसके बाद क्या हुआ, मैंने स्कूल वाली एक वीडियो बना दी स्कूल में जाके, क्योंकि अब मैं बिल्कुल खाली हो चुका था, और वो वीडियो हो गई फेसबुक पे वायरल, और मेरे फॉलोअर सीधा पंद्रह हज़ार से हो गए सत्तर से अस्सी हज़ार। अब जब अस्सी हज़ार हो गए तो मुझे एक ब्रांड मिल गई, ब्रांड मिली ढाई हज़ार रुपये की। तो ढाई हज़ार रुपये भी ऐसे थे कि भाई फ्री के हैं, ढाई हज़ार रुपये मिल रहे हैं, मैं एकदम खुश। मैंने शूट करा अच्छे से, शूट मोबाइल से हो रहा था, खर्चा कुछ था नहीं, तो ढाई हज़ार रुपये भी बच रहे थे। और घर वालों को भी लगा, मैंने उनको बताया, क्योंकि ढाई हज़ार रुपये आए थे तो अब रहा तो गया नहीं बिना बताए, तो मैंने बताया कि ऐसे ऐसे ढाई हज़ार रुपये मिले हैं। तो फिर घर वालों को थोड़ा सा मतलब एक होता ना, एक सर में जितने बाल हैं एक बाल उखाड़ लो, उतना ट्रस्ट हो गया कि हाँ ढाई हज़ार रुपये मिले हैं, लेकिन अभी तो पूरा सर बाकी था। तो फिर उसके बाद ढाई हज़ार की ऐड करी, फिर मुझे कंपनीज ने कांटेक्ट करना शुरू कर दिया कि आप हमारे पास आओ और हम तुम्हें ब्रांड्स देंगे। तो मुझे लगता था यार ये तो ढाई हज़ार एक दोस्त ने, मतलब वो जो ढाई हज़ार की ब्रांड मिली थी वो एक दोस्त ही था मेरा, मतलब दोस्त का दोस्त था, तो उसने दी थी। अब मैंने कहा तो दोस्त के दोस्त ने करा लिया है, और कौन कराएगा ऐसे मेरे से, कोई इतना बड़ा स्टार थोड़ी हूँ मैं। तो मैंने कहा नहीं भाई, कंपनीज को मैंने मना कर दिया कि नहीं मैं नहीं आ रहा आपके पास। बट फाइनली अब जॉब वॉब छूट गई थी, खाली बैठा होता, अस्सी हज़ार फॉलोअर्स थे, तो मैंने कहा चला जाता हूँ, देख लेता हूँ क्या पता सच में कुछ हो। तो मैं चला गया और फिर जाने के बाद उन्होंने मेरे को सात हज़ार रुपये की पहली ऐड दी, और कंपनी का नाम सोशियो पूल था, और आज भी मैं उन्हीं के साथ ही हूँ। तो उन्होंने मुझे जब सात हज़ार का चेक दिया तो वो चेक ना बिल्कुल ऐसे करके दिया, ये लोग ऐसे बिल्कुल होता है ना कि हम किसी को कोई इनाम दे रहे होते हैं तो फोटो वोटो क्लिक करा के, तो भाई ऐसा हो गया मेरे को तो मज़ा आ गया, सात हज़ार रुपये का चेक मिला है। फिर उन्होंने चेक देते हुए ना एक बात बोली कि आज सात हज़ार का दे रहे हैं, अगली बार सत्तर हज़ार का देंगे। अब यहाँ फिर मेरा दिमाग ही हो गया, अरे पागल बना रहे, सत्तर हज़ार का कौन देता है, सात से दस बोलते तो समझ आता, सत्तर तो कोई नहीं देने वाला। बट फिर एक टाइम आया मुझे सत्तर हज़ार का भी चेक मिला, और एक टाइम आया सात लाख का भी मिला, और एक टाइम आया समझ जाओ आप <laughs> कितना मिला कमेंट करके बता देना कितना मिला होगा, अगर सही हुआ तो मैं उस पर लाइक कर दूंगा आके। तो सब कुछ सही चल रहा था। पचास हज़ार फॉलोअर्स के बाद मैंने सोचा था पेज बंद कर दूंगा, दोस्त को दिखा के कि भाई मैंने ग्रोथ कर ली है और मैं कर सकता हूँ। बट क्या हुआ, मुझे ब्रांड्स मिली, तो फिर ये हो गया नहीं यार ये तो छोड़ना ही नहीं है, तो पैसे मिले मेरे को सात हज़ार रुपये मिले हैं, तो मैंने छोड़ा नहीं, फिर मैंने कंटिन्यू करा। लेकिन एक टाइम ऐसा आया कि आ, पैसे भी ठीक मिल रहे थे, घर वाले भी खुश थे कि ठीक है यार अब तो चौदह हज़ार आठ सौ से थोड़ा ऊपर बढ़ा है, बीस पच्चीस हज़ार रुपये महीना आना शुरू हो गया था। तो वो जॉब से तो बेटर ही था कि मैं अब अपनी मर्जी से काम कर रहा हूँ, लोगों का प्यार अभी उतना नहीं मिला था, उतने फॉलोअर्स नहीं थे कि लोग मेरे को पहचानते थे, वो अभी नहीं मिला था, वो पाना बाकी था। लेकिन फिर क्या हुआ, एक टाइम पे फेसबुक बिल्कुल ही ड्रॉप हो गया, वहाँ पे रीच एकदम ख़त्म हो गई। अब जब रीच ख़त्म हो गई, व्यूअरशिप बिल्कुल ख़त्म हो गई, अब मुझे लगा यार अब क्या होगा। बस ये थी दिमाग में कि रुकना नहीं है भाई, कुछ भी हो जाए, अब ये चीज़ पकड़ी है तो यही पकड़ के रखनी है, चाहे कुछ भी हो जाए, हार नहीं माननी। एक होता है ना कि हम ऑप्शन लेके चलते हैं ये या ये, ऑप्शन नहीं था मेरे पास, यही था, यही चलना है, यही करना है जो करना है, क्योंकि एक बार ही करके दिखा दिया और बहुत लोगों को दिखा दिया। अब मैंने रेगुलर वीडियोस डालता गया, डालता गया, डालता गया, यूट्यूब पे भी डालता गया। अब मेरा ना एक वीडियो यूट्यूब पे वायरल हो गया। अब जब यूट्यूब पे वायरल हुआ, एक हुआ तो बाकी भी होने लग गए, धीरे धीरे उन पे भी व्यूज़ आने लग गए। और जो मैंने बताया था ना मेरी स्कूल वाली सीरीज़ जो थी टीचर वर्सेस स्टूडेंट, वो मैंने यहाँ पे बना के डालनी शुरू करी। यहाँ लोगों को बहुत पसंद आने लग गई, जिसमें क्लास में सिर्फ चार ही बच्चे होते थे, एक मैडम होती थी और पूरा फन क्रिएट कर देते थे हम। तो वो यूट्यूब पे लोगों को बहुत पसंद आने लग गई और मेरा यूट्यूब चल पड़ा अब। और यूट्यूब पे पहली जो मेरी इनकम आई वो आई नौ हज़ार रुपये की, और नौ हज़ार रुपये में बहुत खुश था कि ठीक है भाई नौ हज़ार रुपये तो आए हैं। धीरे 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 नौ से चौदह हज़ार हुए। सोशो पुल का साथ अभी भी था, वहाँ से ब्रांड्स आ रही थी, यहाँ से यूट्यूब के पैसे आ रहे थे, तो ब्रांड यूट्यूब दोनों चीज़ें साथ साथ चल रही थी। तो चीज़ें चलती गई चलती गई, मैं वीडियोस डालता गया डालता गया। और आज भी मुझे याद है जब मेरे एक मिलियन हुए थे ना, तो मैं बिल्कुल पागल हो गया था। उस टाइम पे हम एक वेबसाइट होती थी, वो अभी लाइव तो नहीं दिखाती है, तो वहाँ पे लाइव Subscribers दिखाता था, एक बढ़ रहा है दो बढ़ रहा है। तो हम दो घंटे पहले ही खोल के बैठ गए थे कि भाई कब मिलियन होंगे। जैसे ही मिलियन हुए शोर मचा दिया, हल्ले मचा दिए, क्योंकि वो होता है ना जो गोल्डन बटन आता है यूट्यूब का, उसका क्रेज़ बहुत ज़्यादा होता है कि वो कब आएगा। जब वो आ जाता है तो लगता है हाँ अब हमने कुछ कर लिया है। तो जब वो मिलियन क्रॉस हुआ, वो वहाँ से नंबर बढ़ा, एक मिलियन पार गया, तो वो सारी चीज़ें दिमाग में चल रही थी जो लोगों ने कही थी कि तेरे बस की नहीं है, तू नहीं कर सकता, ये नहीं हो सकता, वो सारी चीज़ें चल रही थी दिमाग में बहुत, मतलब आंखों में आंसू भी आ गए थे। और एक और बात मैं बताता हूँ, जैसे होता है ना पेरेंट को कि ये क्या करेगा, बड़ा होकर क्या बनेगा, जब जॉब नहीं लग रही होती, तो घर वाले जो वो एस्ट्रोलॉजर्स होते हैं उन पे भी बिलीव करते हैं कि हाँ तेरा हाथ दिखा देते हैं या वो देख के बता देगा, तेरा हाथ पढ़ देगा। तो घर वाले बहुत बारी मेरे को वहाँ भी लेके गए कि ये तेरी दादी भी यहाँ जाया करती थी, तेरे को वहाँ लेके जाएंगे, तो वहाँ लेके गए। अब एस्ट्रोलॉजर हाथ देखता, शक्ल देखता, पापा बोलते क्या ये नहीं करेगा कुछ, बेकार है लड़का तुम्हारा, कुछ नहीं कर सकता है जीवन में। तो वो सारी चीज़ें उस टाइम पे दिमाग में घूम रही थी कि यार सबने बोला कुछ नहीं करेगा, लेकिन मैंने जब हौसला रखा कि करना है तो करना है। तो जब आप सोच ले तो करना है तो करना है, तो ये जितनी ये है ना ये सब फेल हो जाती हैं। इस पे बिलीव मत करना कि ये रेखा यहाँ से जा रही है वहाँ से जा रही है, ये मैं कह रहा हूँ। बाकी सबकी अपनी चॉइस है, कुछ लोग मानते हैं कुछ नहीं मानते। तो मेरे साथ हो चुका है तो इसलिए मैं नहीं मानता। मैंने फिर एक मिलियन के बाद दस मिलियन करे, मेरा डायमंड बटन आया और अब ग्यारह मिलियन हमारे ऑलमोस्ट हो चुके हैं और अब आगे भी ये जर्नी चलती रहेगी। बहुत सारे बॉलीवुड कोलैबोरेशन भी हमने किए हैं, वो भी मेरे लिए अनएक्सपेक्टेड था कि मैं कभी बॉलीवुड वालों से मिल पाऊंगा। तो बहुत सारे लोगों के साथ काम किया, जैसे अरशद वारसी, अली फैज़ल, आफ्ताब, सोनाली सहगल, बहुत सारे लोग हैं और भी जिनके साथ काम किया है। और जाते जाते एक ही बात बोल के जाऊंगा कि जो भी लोग आपको क्रिटिसाइज़ करते हैं उनको इग्नोर मत करो कि यार ऐसे ही बोलता है, इग्नोर मत करो, उनकी बात सुनो और अपने इस दिमाग में बिठा लो। बिठा ली ना जिस दिन कि इसने मेरे को क्रिटिसाइज करा था, इसने मेरी इंसल्ट करी थी, बस लग जाओ काम पे कि इसको गलत प्रूफ करना है, मैं कर सकता हूँ, कर सकता हूँ मतलब कर सकता हूँ और करूँगा। जिस दिन ये हो गया ना, जितने क्रिटिसाइज करने वाले हैं वो आज भी वहीं जॉब करते रह जाएंगे। जैसे मुझे जो क्रिटिसाइज करते थे वो आज भी वहीं जॉब कर रहे हैं, उतना ही कमा रहे हैं, दस पाँच हज़ार ऊपर हो गया हो तो मेरे को पता नहीं, लेकिन हाँ मैं यहाँ पहुँच गया हूँ सिर्फ उनकी बातों से। उन्होंने मुझे यहाँ पहुँचाया। सबसे ज़्यादा जो योगदान है ना यहाँ पहुँचाने का, उन लोगों का है जो मुझे क्रिटिसाइज करते थे। एक बात तो आपको बतानी रही गई, जिस महान इंसान के बारे में मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था ना, वो कोई और नहीं बल्कि मैं खुद हूँ। तो आपको अमीर आप खुद बना सकते हो और आपको गरीब बनाने वाला भी कोई और नहीं, आप खुद ही हो। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Pankaj Sharma और मैं कॉमेडी वीडियोस बनाता हूँ baklol video पे।
अगर ये वीडियो देखने के बाद आपको लगता है कि आपको एंटरप्रेन्योर बनने का या बड़ा बिजनेस स्टार्ट करने का रोड मैप मिल चुका है तो रुकिए। बड़ा बिजनेस स्टार्ट करने के लिए हम सबको एक स्किल का आना बहुत जरूरी है। कम्युनिकेशन एक एंटरप्रेन्योर के लिए एक ट्रम्प कार्ड की तरह होता है और आज के हाइपर कनेक्टेड जमाने में इंग्लिश कम्युनिकेशन जैसी ग्लोबल स्किल का होना बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इस ग्लोबल स्किल को सीखने के लिए और अपना बड़ा बिजनेस स्टार्ट करने के लिए josh Talks के पास हम सभी के लिए एक सोल्यूशन है। Josh Skills ऐप भारत का number one spoken English learning app है, जिसके जरिए हम अपनी इंग्लिश कम्युनिकेशन स्किल्स को वर्ल्ड क्लास बना सकते हैं। Josh Skills ऐप पे आपको प्रैक्टिस करने के लिए मिलता है अपनी कम्युनिकेशन स्किल्स को वो भी अन्य स्टूडेंट्स के साथ। घबराइए मत, इस कॉल का आपको कोई चार्ज नहीं लगेगा, ये आपके स्टडी मटेरियल के साथ ही इंक्लूडेड होगी। कोई भी बड़ा बिजनेस शुरू करने से पहले उसमें बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है इनिशियल इन्वेस्टमेंट का होना, और खुद पे की गई हुई इन्वेस्टमेंट कभी बेकार नहीं जाती और ना ही कोई हमसे उसे छीन सकता है। तो चलिए दोस्तों, हम सभी अपनी ज़िंदगी की सबसे बड़ी इन्वेस्टमेंट की ओर एक कदम बढ़ाएं, अपनी इंग्लिश कम्युनिकेशन स्किल्स को वर्ल्ड क्लास बनाकर with Josh Skills app. Pin comment में दिए हुए लिंक पे क्लिक करें और आज ही शुरू करें।